हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका mister Hind farming YouTube channel पर। दोस्तों, वीडियो में बात करेंगे hybrid Bhindi यानी okra की Top 5 बेहतरीन उत्पादन देने वाली और रोगों के प्रति अच्छे सहनशील वैरायटियों के बारे में, जिसमें हम बात करेंगे वैरायटियों को लगाने के समय, उत्पादन, फलों का रंग, मार्केट डिमांड, रोगों की सहनशीलता, प्रति एकड़ दर बीज की आवश्यकता, साथ में इसका मार्केट प्राइस क्या चल रहा है, ए टू जेड सही व डिटेल्ड जानकारी आपके साथ साझा करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, इस लिस्ट के नंबर वन पे हमने लिया है B A S F Nunhems company की सम्राट एफ वन भिंडी वैरायटी को, जो कि भिंडी की एक hybrid उच्च उत्पादन देने वाली वैरायटी है। इस वैरायटी के पौधे थोड़े लंबे, मजबूत Y V M V virus के प्रति बेहतरीन संवेदनशील होते हैं। और दोस्तों, इसके फलों की लंबाई लगभग 14 से 16 सेंटीमीटर तक हो जाती है। फलों का रंग गहरा हरा आकर्षक और फलों का शेप पेंटागोनल होता है। अब दोस्तों, अगर इसके लगाने के समय की बात करें तो इसको आप जनवरी से लेकर मार्च महीने तक और जून से लेकर जुलाई महीने तक दोनों सीज़न में लगा सकते हैं। इस वैरायटी को भिंडी की खेती करने वाले लगभग सभी राज्यों में लगाया जा सकता है। दोस्तों, मार्केट में इसका 1400 seeds का बीज लगभग ढाई सौ रुपये के आसपास उपलब्ध है। प्रति एकड़ दर बीज की आवश्यकता डेढ़ से लेकर दो किलोग्राम तक होती है। इसके अलावा आपकी बुआई के तरीकों पर भी निर्भर करता है। अब इस लिस्ट के नंबर दो पे हमने लिया है एडवांटा गोल्डन seeds की राधिका वैरायटी को। गोल्डन seeds की राधिका वैरायटी भी भिंडी की एक बेहतरीन उत्पादन देने वाली hybrid वैरायटी है। इसके पौधे मीडियम हाइट के दो से चार शाखाओं वाले, जो कि वाई वी एम वी और E L C V virus के प्रति अच्छे सहनशील होते हैं। इसके अलावा मौसम के उतार चढ़ाव में इसमें Y V M V virus का अटैक देखने को मिल सकता है। फलों की क्वालिटी की बात करें तो फलों की लंबाई 12 से 14 सेंटीमीटर, गहरे हरे रंग के और आकर्षक, कई दिनों तक मुलायम बने रहते हैं। उत्पादन के मामले में यह वैरायटी बेहतरीन किस्मों में से एक है। इस वैरायटी को दोस्तों आप दोनों सीज़न यानी जनवरी से मार्च तक और जून से जुलाई तक कभी भी लगा सकते हैं। लगाने से 45 से 50 दिनों के अंतराल पे इसकी पहली तुड़ाई स्टार्ट हो जाती है। बीज दर आवश्यकता की बात करें तो यदि आप पौधे से पौधे की दूरी एक फीट और लाइन से लाइन की दूरी दो फीट रखते हैं तो दो किलो बीज प्रति एकड़ दर के लिए पर्याप्त है। इस वैरायटी के बीज की कीमत की बात करें तो इसका 250 ग्राम बीज लगभग सोलह सौ पचास रुपये के आसपास उपलब्ध है। अब इस लिस्ट के नंबर तीन पे हमने लिया है जेके seeds का एक हज़ार चौवन एफ वन वैरायटी। यह वैरायटी भिंडी के छोटे घने पौधों वाली एक hybrid वैरायटी है। भिंडी की इस वैरायटी के पौधे छोटे होने की वजह से आप इसकी बुआई थोड़ा घनी कर सकते हैं और छोटे होने की वजह से इसकी हार्वेस्टिंग भी आसान होती है। फलों की क्वालिटी की बात करें तो फलों की लंबाई 12 से 14 सेंटीमीटर और गहरे हरे रंग के आकर्षक चमकदार और आसानी से हार्वेस्टिंग करने के योग्य होते हैं। अब दोस्तों अगर उत्पादन की बात करें तो यह किसानों की बेहतरीन उत्पादनशील वैरायटियों में से एक है। भिंडी की इस वैरायटी की बुआई भी आप दूसरी वैरायटियों की तरह दोनों सीज़न में कर सकते हैं और वहीं लगाने से लेकर लगभग 45 से 50 दिनों में इसकी पहली हार्वेस्टिंग स्टार्ट हो जाती है। इसके अलावा दोस्तों अगर इस वैरायटी के बीज दर की बात करें तो पौधे छोटे होने की वजह से आप इसका 2 से 3 किलोग्राम बीज प्रति एकड़ दर से यूज़ कर सकते हैं। मार्केट में इस वैरायटी का 250 ग्राम बीज लगभग साढ़े सात सौ रुपये के आसपास उपलब्ध है। अब इस लिस्ट के नंबर चार पे हमने लिया है एडवांटा गोल्डन seeds की नब्बे वैरायटी को। भिंडी की इस वैरायटी के पौधे मीडियम हाइट के तीन से चार शाखाओंदार वाईवी एमवी वायरस के प्रति अच्छे सहनशील और भरपूर उत्पादनशील होते हैं। फलों की क्वालिटी की बात करें तो फल गहरे हरे रंग के चमकदार आकर्षक 12 से 14 सेंटीमीटर की लंबाई वाले होते हैं। भिंडी की इस वैरायटी को भी दोस्तों आप जनवरी, फरवरी, मार्च और जून, जुलाई दोनों सीज़न में लगा सकते हैं। इस वैरायटी की सबसे अच्छी खासियत यह है कि दूसरे वैरायटियों की अपेक्षा यह वैरायटी चार से छः दिन पहले ही अपना उत्पादन देना शुरू कर देती है। लगाने से लगभग 42 दिनों में इसका पहली हार्वेस्टिंग आप कर सकते हैं। बीज दर आवश्यकता की बात करें तो एक एकड़ खेत के लिए दो किलोग्राम बीज पर्याप्त होता है। मार्केट में इसका 250 ग्राम का पैकेट लगभग ग्यारह सौ रुपये के आसपास उपलब्ध है। आप दोस्तों इस लिस्ट के नंबर पाँच पे हमने लिया है वीएनआर कंपनी की Janvi एफ वन वैरायटी को। दोस्तों यह वैरायटी भिंडी की एक भरपूर उत्पादन देने वाली एक hybrid वैरायटी है जो कि अभी कुछ समय पहले वीएनआर कंपनी ने लॉन्च किया है। दोस्तों अगर इसके फ्रूट क्वालिटी की बात करें तो इसके फलों का रंग गहरा हरा चमकदार और फलों की लंबाई 8 से 12 सेंटीमीटर तक होती है। दोस्तों इस वैरायटी की सबसे अच्छी खासियत यह है कि यह वैरायटी लीफ कर्ल वायरस और येलो वेंस मोज़ेक के प्रति काफ़ी अच्छी सहनशील है। दोस्तों आप इसकी बुआई भी दोनों सीज़न में कर सकते हैं। इस वैरायटी के सीड रिक्वायरमेंट की बात करें तो इसका दो से ढाई किलोग्राम बीज प्रति एकड़ दर खेत के लिए पर्याप्त होता है। मार्केट में इसका 100 ग्राम बीज लगभग तीन सौ सत्तर रुपये के आसपास उपलब्ध है। तो दोस्तों ये थी okra की पांच बेहतरीन उत्पादन देने वाली वैरायटियाँ जिनकी बुआई आप अपने एरियल क्लाइमेट और मार्केट डिमांड के आधार पर कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक और चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching.